और आप अगली खबर में बात करते हैं आयोध्या की जहां अपना दौल पार्टी की राष्टी अध्यक्षवा केंद्री राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल के आवाहन पर विगत 2 सितंबर से सदस्यता अभियान का कारिक्रम जिने के विविन विधान सभाव में चलाया चा एसा ही सदस्यता अभियान का एक कारिक्रम दक्षडी जोन हैदर गंज के प्रभारी प्रमोद सिंग के नैत्रित में आयोध्या विधान सभाग गुसाई गंज में आयोजित किया गया सदस्यता अभियान के इस कारिक्रम में केके पटेल बत और मुख्यातिति के रूप में सिर्कत करने पहुँचे जहां पर उनका स्वागत मंचासीन पार्टी के तमाम वरिष्ट पताधिकारियों ने इंग्चावन किलो की माला पहना कर किया सदस्यता अभियान के इस अबसर पर पार्टी के जिला अध्यक्ष समेथ तमाम वक्ताओं ने पार्टी की नीतियों और उनके विचारों पर प्रकास डालते हुए अपना-पना मत रखा जिला अध्यक्ष कृष्ण देव बर्मा ने सदस्यता अभियान में उपस्ति छेत्र में तमाम पार्टी कार्यकरताओं और सक्रिय सदस्यों का हार्दिक अभिनंदन वस्वागत किया और इस दोरान भारीत आदाद की संक्षा में मुस्लिम वर्ग के साथ युवा वर्ग के लोगों ने बढ़ चड़कर हिस्सा लिया और पार्टी की सदस्यता भी ग्रहने मेडिया कर्मियों से बातचित करते हुए विधान सभा प्रभारी प्रमोट सिंग ने कहा पार्टी ने जो हमें मान सम्मान दिया है वैं हमें और कहीं नहीं मिला उन्होंने कहा विधायक ना रहते हुए भी मैंने हमेशा गरीब दलित सोसित पिछड़ा वर्ग की लडाईयां लड़ी है तो वहीं दूसरी तरफ बता और मुख्यातित के रूप में आयके के पटेल ने मेडिया कर्मियों द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब देते हुए बताया कि नेता अनुपरिया पटेल देश की सबसे काबिल नेता है और उनके उपर भरस्टाचार का कोई आरोप नहीं लगा है उन्होंने विधान सफ़ा प्रभारी प्रमूद सिंग के कारिश हमता की प्रसंसा करते हुए बताया कि जिस तरीके से प्रमूद भाई ने छेत्र के जनता के बीट जाकर सदस्यता अभियान का कारिक्रम चलाया है और पार्टी के विचारधारा और उनकी नितियों के बारे में बताने का प्रयास किया है वैबधाई के पात्र है सदस्यता अभियान कई है कारिक्रम 9 अक्टूबर तक चलेगा सम्मानी चैनल के मार्ध्यम से इस उत्तर प्रदेश और भारत देश की महान जनता से हाथ जोड़कर की निवेदन करना चाहूगा कि हमारी पार्टी की माननी राष्टी अध्यक्ष उनकी जो लगातार दो बार वो सांसद रही और लगातार दूसरी बार केंदर में मंत्री है और उनके ऊपर एक भी रूपय का आज तक कोई भरस्टा चार का आरोप नहीं है बेदाग छबी की नेता है और हमारी पार्टी की माननी राष्टी अध्यक्ष है उन्होंने चार अगस्ट दो हजार बाइस को पार्टी की उत्तर प्रदेश में मानता मिलने के बाद परताबगड की धर्ती से जहां हमें पार्टी का पहला बिधायक परताबगड के जन्ता ने दिया था वहां से बड़ी रेली करके सदस्ता अभियान की सुरुवात की है और पूरे उत्तर प्रदेश की पूरी 403 बिधान सबाओं में हमारा सदस्ता भियान चल रहा है और 1612 जो है हमारे हर बिधान सबाओं में 4 जोन प्रभारी के हिसाब से 1612 जोन प्रभारी पूरे प्रदेश में बनाए गए है और 18 मंदल में 18 मंदल परभारी किये गए हैं और एक करोड सदस से 2 सितंबर से 2 अक्टूबर तक बनाने का हमारा लक्ष है वो लक्ष हम पूरा करें